Hello friends, तो किस किसने आज का एपिसोड देख लिया? जिसने देख लिया बहुत बढ़िया, लेकिन जिसने नहीं देखा है वो पहले जाके एपिसोड देखे, उसके बाद ये रिव्यू देखे तो उसको ज्यादा मजा आएगा। अब आइए वीडियो शुरू करते हैं। आज के एपिसोड की शुरुआत बड़ी emotional तरीके से होती है और एंडिंग बहुत मजेदार होती है। तो आइए शुरू करते हैं शुरुआत से। दोस्तों होता क्या है कि सीन शुरू होता है इब्यूसू टाउन से, जहां के लोग रो रहे होते हैं, सब लोग emotional होते हैं क्योंकि अब यासुई डोनो की जो डेड बॉडी होती है वो कांजूरो को दी जा रही होती है। जो लेडी यासुई की बॉडी देती है कांजूरो को, वो उससे बोलती है कि इसका ख्याल रखना, मतलब थोड़ा सा ज्यादा ख्याल रखना। emotional होती है एकदम से लेडी, तो क्या होता है हमें थोड़ा सा दिखाया जाता है कि उस दिन यासुई ने क्या किया था। यासुई ने दोस्तों पूरा जो होता है ना, पूरा केस अपने ऊपर ले लिया था कि मैं मजाक कर रहा था, ये जो तुम ये जो तुम सिंबल देख रहे हो ये सब मैंने बनाए हैं, ये तो मेरा मजाक था। और उसी दौरान उसको मार भी दिया जाता है। इसके बाद कांजूरो बोलता है कि बिल्कुल मैं इसका ख्याल रखूंगा यासुई दोनों का, और हम लोग उस तरीके से तो यासुई का फ्यूनरल नहीं कर सकते हैं, लेकिन मैं इनकी डेड बॉडी को वहीं दफनाऊंगा जहां पे ओडिन सामा की डेड बॉडी है। इसके बाद हम लोग को दिखाया जाता है फ्लावर capital, जहां पे सारे स्ट्रॉ हैट्स पायरेट्स के, इवन हर्ट पायरेट्स तक के क्या लग चुके होते हैं दोस्तों, वांटेड पोस्टर। अब फ्लावर capital में इतनी ज्यादा security बढ़ा दी जाती है कि वहां पे जो भी एंटर करेगा या फिर वहां से जो बाहर जाएगा उसकी पहले शकल देखी जाएगी, अगर उसकी शकल उस फोटो से मैच करी जाएगी तो उसको धर लिया जाएगा। तो यहां पे क्या होता है, usopp, निको रोबिन और ब्रुक को वहां से निकलना होता है। तो usopp के माइंड में एक प्लान आता है। वो दोस्तों करता क्या है कि निको रोबिन अपना फेस चेंज कर लेती है, usopp भी अपना फेस चेंज कर लेता है, और ब्रुक करता क्या है कि निको रोबिन और usopp के कंधे पे हाथ रखा है और अपनी सोल का थोड़ा सा पार्ट को बाहर निकाल लेता है, जिससे होता क्या है जो security गार्ड इनको चेक कर रहा होता है वो एकदम घबरा जाता है। वो कहता है बाप रे बाप ये क्या बवाल है, इतना भयंकर कर्स, और वो उन्हें मतलब ज्यादा सोचता भी नहीं है, कहता भैया तुम लोग जाओ। इसके बाद usopp, robin और ब्रुक वहां से निकल जाते हैं। अब ये शिप पे बैठे होते हैं जहां पे इनके साथ होती है ओतोको। ओतोको दोस्तों रो रो के रो रो के जब थक जाती है तो वो सो चुकी होती है। तभी निको रोबिन बोलती है कि ब्रुक एक काम करो, ओतोको को मुझे दे दो, क्योंकि तुम्हारे पास बॉडी तो है नहीं है, तो तुम उसे गर्माहट नहीं दे पाओगे। क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि फ्लावर capital में हवाएं चल रही होती हैं और यहीं पे फ्लावर capital खत्म होता है। अब शुरू होता है कुरी।
कुरी वानो का जो पोर्शन है वहां पे हम लोगों को तीन लोग दिखाए जाते हैं, असुरा दोजी, डॉगी और कीनेमोन। जहां पे डॉगी असुरा दोजी से बोलता है कि कितना समय हो गया हम तीनों को ऐसे घूमते हुए। अब असुरा दोजी बोलता है कीनेमोन से कि मुझे तुम्हें कुछ दिखाना है। तो भाई बोलता है कीनेमोन बिल्कुल बिल्कुल दिखाओ। तो असुरा दोजी दिखाता है कि दोस्तों उसके पास बहुत सारी शिप हैं, बहुत सारी शिप हैं, मतलब टूटी फूटी हैं लेकिन बहुत सारी शिप हैं। ये देख के कीनेमोन बोलता है कि वाह वाह दोजी, अब तुम पहले से सुधार कर चुके हो अपने अंदर। दोजी, आ, कीनेमोन बोलता है कि मैं जानता हूं फ्रैंकी से मैं बोल दूंगा वो इन सबको शिप को ठीक कर देगा। ये देख के कीनेमोन के अंदर भाई एकदम जोश आ जाता है कि भाई अब तो तहलका मचा देना है बस। इसके बाद हम लोग को दिखाया जाता है उडोन। उडोन में लूफी अपनी ट्रेनिंग कर रहा होता है, अपनी रियो की ट्रेनिंग कर रहा होता है। ये देख के चॉपर थोड़ा सा उस पर गुस्सा करता है क्योंकि लूफी अभी अभी ठीक हुआ होता है, लेकिन वो अपनी ट्रेनिंग तुरंत शुरू कर देता है। तभी मैदान में आता है ह्यूगोरो। ह्यूगोरो बताता है चॉपर की ये, ये एक रियो की ट्रेनिंग कर रहा है। इसके बाद क्या होता है दोस्तों, ह्यूगोरो लूफी से बोलता है कि एक काम करो, अभी तुम चट्टानों पे घूंसे मार रहे हो, अब तुम मेरे ऊपर घूंसे मारो। तो अब ह्यूगोरो और लूफी आमने सामने खड़े होते हैं और ये दोनों ट्रेनिंग करना शुरू कर देते हैं। अब सीन शुरू होता है रिंगो का, जहां पे कबामासु घूम रहा होता है और बोलता है कि मैं ठीक से सोच तो नहीं पा रहा हूं, लेकिन शायद कोई इंसान मेरा वेट कर रहा है। इसके बाद हम लोग को दिखाया जाता है कि जो रिंगो में जो ब्रिज होता है वहां पे जोरो और ग्योकुमारू आमने सामने खड़े होते हैं, जहां पे जोरो बोलता है कि उस दिन तो हम लोग अपनी बैटल कंप्लीट नहीं कर पाए, लेकिन आज अपनी बैटल कंप्लीट करेंगे, शायद तुम भी यही चाहते हो। ग्योकुमारू बोलता है कि हाँ बिल्कुल यही लड़ेंगे, लेकिन इस बार मैं तुम्हारी दोनों स्वॉर्ड भी छीन लूंगा। अब इन दोनों में बैटल शुरू होती है, जहां पे जोरो बहुत जल्दी मैच खत्म करना चाह रहा होता है ताकि उसकी स्वॉर्ड सुसुई उसे मिल सके। जोरो यूज करता है निथोरियो 720 पाउंड फिनिक्स अटैक का यूज करता है जोरो और वो ग्योकुमारू की स्वॉर्ड की धज्जियां उड़ा देता है। अब क्या था, अब जोरो ग्योकुमारू पे हैवी हो जाता है, हावी हो जाता है और उसकी धज्जियां उड़ा देता है। अब क्या होता है, ग्योकुमारू जमीन पे पड़ा होता है, उसके ऊपर जोरो बैठा होता है और जोरो उससे बोलता है कि देखो एक बात सुनो, अपनी जान एक स्वॉर्ड के लिए देना गलत है, मुझे मेरी सुसुई दे दो और मैं यहां से चला जाता हूं। लेकिन भाई ग्योकुमारू अभी भी पीछे नहीं हटना चाह रहा होता है, वो फिर दोबारा खड़ा होता है और जोरो से लड़ना शुरू कर देता है। लेकिन ग्योकुमारू एक बात बोलता है कि सुसुई वानो का ट्रेजर है, जब से वो चोरी हुई है तब से वानो में कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। जब वो स्वॉर्ड वानो से चली गई तो जो ब्लेड के गॉड होते हैं उन्हें बुरा लग गया और उन्होंने वानो में तबाही मचा दी।
अब क्या होता है, जोरो और ग्योकुमारू फिर दोबारा लड़ना शुरू कर देते हैं। तभी वहां पे पहुंच जाता है कवामासु और वो बैटल को रोक देता है। यहां पे कवामासु जोरो और ग्योकुमारू से एक बात बोलता है कि मुझे ये देख के अच्छा लगा कि तुम दोनों आपस में लड़ाई कर रहे हो, लेकिन कोई भी एक दूसरे को मारना नहीं चाहता है। वहां पे कमुरासाकी भी होती है, वो कवामासु को देख के एकदम इमोशनल हो जाती है। अब सीन शुरू होता है ओनिगाशिमा में, जहां पे बिग मॉम बैठी होती है और डम्पलिंग ठूस रही होती है, चाय भी पी रही होती है, भाई एकदम पेट एकदम टनाटन कर रही होती है अपना। तभी वहां पे किंग भी होता है। किंग एक बात बोलता है कि मुझे बिल्कुल सही सही याद है कि मैंने बिग मॉम को झरने में गिरा दिया था, फिर भी ये बच कैसे गई। अब बिग मॉम एक बात बोलती है कि मैं सब कुछ भूलने को तैयार हूं अगर किंग तुम मुझे ज्वाइन कर लो। अब बिग मॉम एक बहुत बड़ी बात बोलती है दोस्तों, वो बात ये होती है कि मेरे देश में हर तरह के लोग हैं, बस तीन तरह के छोड़ के, उसमें से कुछ की कमी मतलब समझे घट गए, कुछ समय के साथ घट गए और कुछ समय के साथ विलुप्त हो गए। दोस्तों यहां पे जो किंग है, जो बंदा है, वो बड़ा ही अलग टाइप की प्रजाति में है, मतलब वो ह्यूमंस में है लेकिन अलग टाइप का वो ह्यूमन है। और दोस्तों आप लोगों ने एक बात नोटिस करिए, किंग के शरीर से आग निकलती रहती है, वो कोई उसकी पावर नहीं है, वो एक स्पेशल टाइप का बंदा है। इसके बाद दोस्तों क्या होता है, काइडो आता है मैदान में और वो बोलता है कि बिग मॉम की हथकड़ियां खोल दो। अब जैसे ही बिग मॉम और काइडो आमने सामने आते हैं, शार्लेट लिंलिन अपनी स्वॉर्ड बाहर निकाल लेती है, काइडो अपना वेपन बाहर निकाल लेता है। अब दो योंको आमने सामने होते हैं, जैसे ही इनके वेपन आपस में टकराते हैं दोस्तों पहले तो चिंगारी उठती है, बहुत बड़ी एकदम बिजली कड़कती है, पानी में तूफान आ जाता है और बादल फटना शुरू हो जाते हैं। दोस्तों ये होती है योंको की पावर। और क्या होता है जब दो योंको आपस में टकराते हैं तो ये सिलसिले होते हैं, जलजला आ जाता है एकदम से। दोस्तों अगले एपिसोड में आपको और भी मजा आएगा क्योंकि बिग मॉम और काइडो की बैटल कंटिन्यू रहेगी। मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।